बैंको का 9,000 करोड लेकर विदेश भागे विजे मालिया पर शिकंजा कसने के लिए जांच एजंसियों ने तयारियां तेज कर दी है सूत्रो ने बताया कि CBI की अतिरित निदेशक राकेश अस्थाना के अगुआई में यह चार सदसे टीम ब्रिटेन के अधिकारियों को मालिया के खिलाफ रिण भुगतान में असफल रहने के मामलों की बारीकी से जानकारी देगी इस चीम में EDK दो वरिष अधिकारी भी है, मालिया के प्रतियरपण का मामला इस समय ब्रिटेन की अधिकारियों की रफतार किया था दरसल यहागी रफ्तारी IDBI बैंक में 900 करोड रुपे के कर्स का बुकतान नहीं करने से जुड़े मामले में हुई है इस मामले की जांच CBI कर रही है मालिया की फिलहाल बंद पड़ी किंग फिशर एरलाइन्स पर विभिन बैंकों का 9000 करोड रुपे से अधिक का बगाया है मालिया 2 मार्च 2016 को भारत से ब्रिटेन चले गए थे CBI ने उनके खिलाफ दो मामले दर्च किये है एक तो IDBI बैंक से जुडा है और दूसरा मामला भारतिय स्टेट बैंक की अगुआई वाले समूं की शिकायत के आधार पर दर्च किया गया है तो विजे मालिया पर श्रीकंजा कसने के लिए अब जांच एजंसिया लंदन पहुंची है मालिया इस वक्त लंदन में ही है और माना जा रहा है कि जांच अधिकारियों के वहाँ पहुंचने से केस को मस्बूती मिलेगी अधिकारी अपना पक्ष सही तरीके से रख पाएंगे देखते रहे हैं डीपी लाइफ